फाइनली मैम, क्लाइमेक्स आज पूरा हुआ और काफ़ी धूम धड़ाके के साथ काफ़ी भव्य पैमाने पे शूट किया जा रहा है, क्या कहना चाहिए फिरौती को लेकर के?
जी। बहुत देखिए, सबसे पहले तो बहुत खूबसूरत जगह है और बहुत अच्छे अच्छे सीन्स हो रहे हैं और जहाँ हम लोग क्लाइमैक्स कर रहे हैं, जो हवेली है, ये जो जगह है वो भी बहुत प्यारी है। बस दुख इस बात का, इतनी अच्छी जगह पे हमारे बाप का देहांत हो गया। क्लाइमैक्स में हम आज उन्होंने, हीरो ने उनको कत्लेआम <laughs> कर दिया है। तो कुल मिला के अच्छा लग रहा है, सब बहुत अच्छे लोग हैं, मिल के जुल के अच्छे से काम कर रहे हैं, हंसी मजाक कर रहे हैं, दिन निकल जाता है।
एक बार फिर भोजपुरिया पर्दे पे आप धमाल मचाने आ रही हैं, क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, हम अभी हमारी तो ऐसे भी रिलीज़ हो ही रही है, सलाम तिरंगा के हम हीरो हो रही है, अभी ये भी हो रही है। तो बस यही है कि जितना प्यार अभी तक दर्शक दे रहे हैं हमको, और ज़्यादा दें और अपना आशीर्वाद बनाए रखें हमारी फिल्म पे।
जी, फिल्म के डायरेक्टर प्रोड्यूसर की बात की जाए तो क्या कहना चाहेंगे?
जी, हमारे नहीं, ये हमारे विकी दादा हैं, हमारे मेकअप दादा हैं, जो हम लोग को रोज़ सुबह उठ के सजाते हैं और टॉर्चर भी करते हैं।
Hello hi.
पिक्चर में डायरेक्टर जी जो है मिथिलेश अविनाश जी, बहुत ही मुझे ऐसा लगता है, देखिए डायरेक्टर हम बहुत लोगों के साथ काम करते हैं, बट ये कहना शायद अच्छा हो या भी नहीं हो, लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जो डायरेक्शन को समझते हैं, कहानी को न्याय देने में, उनके शॉर्ट डिविजन्स हमें बहुत अच्छा लगता है, मतलब उनके साथ काम करके कुछ सीखने को भी मिलता है। और जो हमारे प्रोड्यूसर साहब हैं दिनेश जी, जो हमारे गुजरात से बिलोंग करते हैं, मैं भी गुजराती हूँ, वो भी एक गुजराती है, तो ये अच्छी बात है कि हम लोग उनके साथ काम कर रहे हैं, दोनों गुजराती मिलके हम लोग कुछ अच्छा ही करने की कोशिश कर रहे हैं। और देखिए, अगर फिल्म को आशीर्वाद मिला, बहुत अच्छी फिल्म चल गई फिरौती, तो बहुत अच्छे से जल्दी से नया सब्जेक्ट लेके आएंगे आपके साथ, आपके मनोरंजन के लिए।
जी, इतनी डायरेक्टर साहब की आप तारीफ कर रहे हैं तो मिलवा भी दीजिए आप।
जी क्यों नहीं, आइए ना हमारे साथ, प्लीज़ फॉलो मी।
जी
मिथिलेश जी, हाँ आइए, हम आपको मिलते हैं।
सर,
ये रहे, ये रहे, थोड़े सा आपको कष्ट होगा।
ये हमारे
हाँ नहीं, नहीं, ये है हमारे प्यारे से मिथिलेश जी, हमारे डायरेक्टर, बहुत हम्बल, बहुत प्यारे हैं।
याहू।
और ये देखिए क्या होता है, कुछ डायरेक्टर्स बहुत एंग्री होते हैं, कुछ चीज़ें नहीं होती तो बहुत भड़क जाते हैं, तो कभी-कभी क्या होता है यूनिट थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है उनके गुस्से से, but is very lovable, very humble और बहुत प्यार, पूरे यूनिट से इतना प्यार करते हैं। ऐसा नहीं कि चांदनी जी हीरोइन है या विशाल जी हीरो हैं उनको ज़्यादा महत्व दे, हर एक छोटे आर्टिस्ट से, हर एक छोटे से छोटे टेक्नीशियन को उनका ध्यान रखते हैं, प्यार करते हैं, इसलिए लोग ज़्यादा इनके साथ काम करने के लिए मरते हैं। बस हम भी ये चाहेंगे हमको कभी भूले नहीं और हमको हमेशा याद रखें, काम करें।
आपको कितना प्यार करते हैं?
हमसे ये सबसे बहुत प्यार करते हैं। मैं कह तो रही हूँ कि देखिए क्या होता है ना, एक वही देखो मैन जो बॉस होता है, एक लीडर होता है, सही और अच्छा लीडर वही होता है जो एक बैलेंस में सबको, पूरी यूनिट को बना के रखता है। तो वही तो इनका प्लस पॉइंट है और बहुत अच्छी बात, मुझसे तो बहुत प्यार करते हैं sir।
Thank you.
Ji sir, आप क्या कहना चाहेंगे?
बड़ी खुशी मिलती है, बहुत अच्छा लगता है। प्यार के सिवा दुनिया में रखा ही क्या है। बस तमाम उम्र यूं ही प्यार मिलता रहे, कारवां चलते रहे, आगे बढ़ते रहे, हम लोग नई फिल्में बनाते रहें, चांदनी हमारे साथ रहे हमेशा, बड़ी अच्छी आर्टिस्ट है।
बनाते रहे। आज एक हम पब्लिक को और एक गुड न्यूज़ देते हैं। आज बहुत अच्छी बात है कि एक सर हमारी अब आपकी भोजपुरी मनोरंजन दर्शकों के लिए एक और फिल्म लेके आ रहे हैं, नेक्स्ट फिल्म। इसके बाद ही इनकी तीसरी फिल्म है। सर आप गुड न्यूज़ दीजिए ना अपने मुंह से कि आप तीसरी फिल्म भी कर रहे हैं अभी यहाँ पे।
हाँ, तीसरी फिल्म करने वाले हैं विद्रोही।
हाँ,
आज उसका पूजा अर्चना हुआ है, अनाउंसमेंट हुआ है।
माता रानी इन पे आशीर्वाद बनाए रखे। ये तीसरी चौथी मतलब तीसरी फिल्म यहाँ पे है विंध्याचल में। बाकी सरों ने तो बहुत रिकॉर्ड तोड़ चुके हैं, लेकिन मैं चाह रही हूँ सर 100 से आगे बढ़े, 100 से क्या गोल्डन जुबली सिल्वर जुबली बनाते रहें। हमें तो याद रखे ना रखे, लेकिन सबको मौका मिलना चाहिए इतने अच्छे डायरेक्टर के साथ काम करने के लिए, जो सब हकदार है, सभी लोग इनके प्यार का हकदार रखते हैं। तो ये है कि हम नहीं भी रहेंगे लेकिन हमारी फिर भी वेल विशर हम मिथिलेश जी के साथ हमेशा रहेंगे कि सर आप हमेशा बहुत अच्छी फिल्म बनाइए और बहुत अच्छा नाम कीजिए।
सर, क्लाइमैक्स 3 दिन हुआ, काफ़ी दिन से शूटिंग चल रही है, सारे आर्टिस्ट खुश रहे क्योंकि एक हफ्ते से ज़्यादा शूटिंग, क्या कहना चाहिए, कैसे आप मैनेज कर लेते हैं सारे आर्टिस्ट खुश रखना?
मैं नहीं करता हूँ, पूरी टीम मिलके करती है, मुझे कोऑपरेट करते हैं और हो जाता है। हमारा सिनेमा सिर्फ मेरा नहीं होता, हमारा होता है, हमारे लोगों का होता है, हमारे कलाकार का होता है, टेक्नीशियंस का होता है। तो मिलजुल के मुझे बना के दे देते हैं, नाम मेरा हो जाता है। हाँ।
प्रोड्यूसर कितना सपोर्ट कर रहे हैं इससे?
बहुत बहुत सपोर्ट कर रहे हैं प्रोड्यूसर, बेचारे बड़े सपोर्टर हैं, बहुत अच्छे कर रहे हैं।
हमारे गुजराती है तो डेफिनेटली सपोर्ट तो करेंगे, उनका दिल बहुत बड़ा था। गुजराती का कहावत है ना, गुजराती के दिल बहुत बड़े होते हैं।
संस्कृति देखना है तो गुजरात चलो।
<laughs> हाँ, अभी एक कभी हम देखेंगे, अगर मौका मिला तो एक बार गुजरात में भी हम लोग शूट जरूर करेंगे। <laughs>
वैसे गुजरात में पहले बहुत फिल्में की है हमने, सिलवासा में, नवसारी में, गांधीनगर।
किए हैं। नहीं, हम ये एक्चुअली चाहते हैं कि सर हमारे मिथिलेश सर एक गुजराती फिल्म डायरेक्शन करें। एक्चुअली हम ये चाहते हैं कि मतलब वहाँ की संस्कृति, वहाँ का कल्चर, हम चाहते हैं कि एक बार हम ये सो कहें कि हाँ मिथिलेश जी हमारी Gujarati film as a director कर रहे हैं। और भगवान ने चाहा तो बहुत कम समय में वो भी जल्दी दिन आएगा।
हो सकता है दिनेश जी प्रोड्यूस करें।
हाँ, क्यों नहीं, दिनेश जी कर सकते हैं, हम कर सकते हैं, हम अपनी टीम है, अब मतलब ये हमारा एक परिवार है, उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं।
Okay, thank you so much.
Sir आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपके लिए बोलूँगी दो शब्द कि आप बहुत अच्छे इंसान हैं। मैं पहले भी शायद बोल चुकी हूँ कि आप हमेशा बहुत अच्छा वक्त देते हैं और हर एक की राय लेते हैं। आप भी बहुत अच्छा काम करते हैं और आपको भी बहुत बहुत God bless you.
Thank you.
Bye.
Palak ji, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
जी, thank you so much.
Sonia ji, आपका भी स्वागत है हमारे channel में।
Thank you so much.
जी पलक जी, आज आप और सोनिया जी एक साथ बेटाई हैं, यानी मिली हैं और फिल्म फिरौती की शूटिंग चल रही है, क्या कहना चाहिए?
<laughs>
जी, फिल्म फिरौती की शूटिंग चल रही है और मेरी First मूवी है मिथिलेश अविनाश सर जी के साथ। बहुत अच्छा लग रहा है, विशाल जी के साथ भी पहली बार काम कर रही हूँ और पुलिस का रोल है मेरा यहाँ पे और थाना में गाना है।
तो थाना में कल धमाल होने वाला है सॉन्ग के साथ।
सोनिया जी, आप क्या रोल निभा रही हैं?
फ़िलहाल तो हम यहाँ पे विंध्याचल में शूट कर रहे हैं और हमारा यहाँ पे क्लाइमेक्स चल रहा है और इसमें मैं कैरेक्टर कर रही हूँ विशाल की माँ का, मतलब कि विशाल के पैदा होने से पहले का है, मतलब पैदा होता है उसके बाद तो मैं मर जाती हूँ, तो वो मेरा कैरेक्टर है।
मतलब आप जैसा आपका लुक है वैसी फिल्म में दिखेंगी,
नहीं नहीं, वैसे तो नहीं दिखूंगी, बाकायदा माँ दिखूंगी, माँ बनना है ना। अब इसमें माँ नहीं दिख रही हूँ बट उसमें माँ बनना है मुझे, तो माँ जैसी लगूंगी मैं।
तो क्या कहना चाहेंगे फिल्म को लेकर के, फिल्म के डायरेक्टर पर?
फिल्म को लेके फिल्म बहुत अच्छी बन रही है, बहुत प्यारी फिल्म बन रही है और इनके डायरेक्टर हैं अविनाश जी, जो कि बहुत अच्छा काम करते, बहुत अच्छे डायरेक्टर हैं। और मैंने इनके साथ पहले भी एक दो फिल्में किया है मैंने, तो अच्छे डायरेक्टर हैं, बहुत अच्छे, समझाते भी बहुत अच्छी तरह से हैं और हाइपर तो बिल्कुल नहीं होते हैं, मतलब हाँ बहुत कूल रहते हैं, हाँ अच्छी तरह से समझाते हैं सबको, मतलब बिल्कुल कुल मिला के है कि मतलब वैसा नहीं है लाउड वाले, वैसा कुछ नहीं है, मतलब आराम से मतलब समझाते अच्छे से हैं।
बहुत कूल रहते हैं, कुछ भी हो बस हो जाएगा, हो जाएगा।
पलक जी, आप क्या कहना चाहेंगे?
वही जैसा सोनिया जी ने बताया कि उनके फेस पे तो कभी एक होता है कि इतना सारा यूनिट को संभाल रहे हैं और उनके फेस पे थोड़ा सा भी ये नहीं लगता है कि हाँ, थोड़ा सा भी लाउड बात नहीं करते, थोड़ा सा भी उनके डायरेक्शन में जब मैं काम कर रही हूँ तो ये लग रहा है कि बहुत ही कूल माइंड है, बस आगे क्या बोलूँ उनके बारे में। और डायरेक्टर तो बहुत अच्छे हैं।
और पलक जी, बात करें आपकी फिल्मों की, तो कौन कौन फिल्में आ चुकी हैं और कौन कौन आने वाली हैं?
मेरी अभी हाल ही में रिलीज़ होने वाली है, गौरव झा जी उसमें हीरो है, रितु सिंह जी हैं, डायरेक्टर राजकिशोर प्रसाद जी हैं। वंश फिल्म आने वाली है मेरी, और वंश फिल्म बहुत ही अच्छी फिल्म है जो धमाल मचाएगी, नेक्स्ट मंथ रिलीज़ होने वाली है।
तो आपकी कौन कौन फिल्में हैं?
मेरी तो सर बहुत सारी फिल्में हो गई, मुझे बाकायदा मतलब मैं बहुत ज़्यादा तो अपने बारे में नहीं बोलना चाह रही हूँ, बट मुझे काफ़ी फिल्मों के नाम भी याद नहीं है। अभी तो मेरी गुंडे और हीरे फिलहाल वो तो अभी रिलीज़ होने वाली है, और इससे पहले ससरा बड़ा सतावेला, अमानत, और अभी मैंने यश जी की फिल्म किया है पति पत्नी और भूतनी, अभी वो करके आ रही हूँ।
<laughs> अभी 3 फिल्म करके आ रही है शूटिंग वो।
तो फिल्म इतनी ज़्यादा तो बड़ी कंफ्यूज हो जाती हूँ उसमें कि नाम कौन सा है, तो फिलहाल काम करती हूँ और नाम उस टाइम याद रहता है, फेसबुक पे भी डाल देती हूँ और बाद में लेकिन नाम भूल जाती हूँ, याद ही नहीं रहता है।
मतलब नाम याद करेंगे फेसबुक देखना पड़ेगा।
हाँ बिल्कुल सर, मैं ना अगर मुझे इंटरव्यू देना रहता है पहले नाम देख लेती हूँ, फेसबुक ओपन करती हूँ, पहले नाम देख लेती हूँ, फिर 2-3 फिल्मों के नाम ले लेती हूँ, या थोड़ा बहुत टाइम मिलेगा तो याद कर लेती हूँ, ऐसा नहीं है, लेकिन दिमाग से निकल जाता है वो।
हाँ।
रितु को लेके क्या कहना चाहेंगे आप, किससे फिरौती वसूलने वाली हैं।
नहीं, मैं फिरौती बिल्कुल नहीं वसूल रही। इसमें गुंडा है एक, कुलदीप सरीन जी शायद उनका नाम है, सॉरी।
इनके साथ तो ऑलरेडी अत्याचार हो रहा है।
वो मतलब उनके साथ मेरा सीन है और हिंदी के एक्टर हैं वो, तो उनके साथ मेरे सारे सीन हैं।
बहुत सारी हिंदी फिल्में कर चुके हैं वो।
तो वो मैं मर जाती हूँ, मतलब मेरा वो मर्डर कर देते हैं। तो उसमें है कि मतलब बहुत ज़्यादा मेरा ओल्ड वाला लुक नहीं है, मतलब जवानी दिखूंगी मैं, यंग में हूँ। तो उनके साथ ही मेरा सीन है, वो मेरा मर्डर कर देते हैं।
और पलक जी, आप किससे फिरौती वसूल रही हैं?
मेरा सीन बहुत ही अलग है और मैं फिरौती वसूल नहीं रही हूँ। जब भी जितने भी पुलिस वाले हैं सबके साथ मस्ती धमाल करती हूँ और कल जो सॉन्ग होगा उसमें धमाल होगा और कुछ सस्पेंस है जो फिल्म आने के बाद खुलासा होगा कि मैं क्या फिरौती वसूल रही हूँ और क्या कर रही हूँ इसमें।
हाँ, क्योंकि सारी चीज़ें अभी तो हम लोग आपको नहीं बता सकते ना, कुछ तो सस्पेंस रहना चाहिए ना, तभी तो आप लोग जाएंगे सिनेमा हॉल में देखने।
मैं डिस्कस नहीं कर सकती। <laughs>
अभी बता देंगे तो फिर आप लोग देखेंगे नहीं फिर।
जी,
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबको।
thank you so much.
धन्यवाद।
Akshay ji, बात करें फिरौती की, कई दिनों से क्लाइमैक्स चला है, एक हफ्ते से शूटिंग चल रही है, सुनने में आ रहा है बड़े अच्छे भव्य पैमाने में फिल्म की शूटिंग चल रही है, क्या कहना चाहेंगे फिरौती फिल्म को लेकर?
फिरौती फिल्म काफ़ी अच्छे पैमाने पे बन रही है। इसका स्क्रिप्ट जो है बहुत अच्छे लेवल पे लिखी गई है और शूट भी उसी तरह से हो रहा है, काफ़ी ग्रैंजर हो रहा है इस पर। आज क्लाइमैक्स का चौथा दिन है, आज जाके क्लाइमैक्स हमारा पूरा हुआ है और अष्टभुजा रोड पे ये एक भूताहा महल है, वहाँ पे डाक बंगला भी इसे बोलते हैं।
डाक बंगला।
हाँ, और यहीं पे हमारा क्लाइमैक्स कंप्लीट हुआ है आज चौथे दिन जो है।
गोपाल निकेतन है।
तो आप जैसे कि इंस्पेक्टर की वर्दी पहने हुए हैं, तो आपका किरदार क्या है?
मेरा किरदार इसमें इंस्पेक्टर अमित यादव का है। फिल्म में कहानी के हिसाब से बहुत ज़्यादा जो पुलिस थाने में जो हमसे पूर्व के जो इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर हैं वो लोग नेता के साथ मिल करके बहुत सारा आतंक फैला रखे हैं और उसी में किडनैपिंग हो जाती है हीरोइन की और उसका मामला सुलझता नहीं है, तो मुझे एसपी साहब खास मुझे बुलाते हैं इसका मतलब इसका इन्वेस्टिगेशन के लिए, और वही मैं जांच करने के लिए आया हूं मैं।
तो आप आते हैं तो और प्यार में पड़ जाते हैं आपकी हीरोइन के साथ, सुने आप रोमांस भी करने लगते हैं, <laughs> भूल जाते हैं कि भाई क्या करने आया हूँ।
<laughs> हाँ, ये तो नहीं, वो तो देखिए ड्यूटी करते करते थोड़ा बहुत रिलैक्स
प्यार हो जाता, प्यार किया नहीं
हो जाता है।
कि हो जाता है।
जाता, हो जाता।
तो ये हमें जो है थाने में ही टकराती हैं प्रतिभा पांडे, और उनकी खूबसूरती देख के मैं थोड़ा मोहित हो जाता हूँ और फिर प्यार का सिलसिला भी थोड़ा थोड़ा शुरू हो जाता है।
ये ऑफ कैमरा प्यार होता है, ऑन कैमरा भी?
<laughs> नहीं नहीं, ऑन कैमरा ही प्यार है ये। <laughs>
रील वाला है, रियल वाला नहीं है।
जी मैडम, इनके प्यार को लेके आप क्या कहना चाहेंगे?
इनका प्यार ऐसे ही नई नई हीरोइनों के साथ दिन दूना रात चौगुना ऐसे ही बढ़ता रहे, वही अच्छी बात है। और मैं तो बहुत खुश हूँ कि कम से कम जो है इन पर इतने लोग फिदा हैं कि जो सब लेके अपने अपना पिक खिंचाना चाहते हैं। और इस फिल्म में ये रजनीकांत स्टाइल में नहीं है, वो रजनीकांत लगते ही ऐसा लगता है रजनीकांत का फोटोकॉपी है जो है बिल्कुल। और मैं तो चाहती हूँ कि वो ऐसे ही रजनीकांत स्टाइल में उनका करेक्टर करते रहे और ऐसे ही बनते रहे और तमाम नई नई हीरोइनियाँ जो है इनके आगे पीछे घूमती रहे।
जैसे बने रहे।
रजनीकांत के रोल। आपका कैरेक्टर क्या है मैडम?
<laughs> मुझे खुद नहीं पता।
बोलिए बोलिए।
<laughs> तो मेरा कैरेक्टर तो ज़्यादा तो मैं नहीं जानती हूँ, जैसा कि डायरेक्टर सर ने बताया कि बहुत अच्छा कैरेक्टर है। मैं मंत्री की एक पत्नी का कैरेक्टर कर रही हूँ जिसमें उसकी बेटी का किडनैप हो जाता है और वो अपने पति से ऐसा बोलती है कि आप मंत्री होकर भी बेटी को नहीं ढूंढ पा रही हैं, तो आप फोर्स लगा दीजिए, ये लगा दीजिए। तो थोड़ा सा इमोशनल भी है और थोड़ा सा पति के ऊपर जो एक पत्नी हक जमाती नहीं कि अगर पति मान लो इंस्पेक्टर है तो वो सोचती है मैं इससे बड़ी इंस्पेक्टर हूँ, तो थोड़ा ऐसा ही है कि मंत्री है तो सोचती है कि मंत्री है तो सारे मतलब पूरे स्टेट को ही उसने खरीद लिया और जो चाहे वो कर सकता है, कुछ इस टाइप का करेक्टर है। अपने बेटियों के प्रति जो है बहुत ज़्यादा जो है वो परेशान रहती है कि मेरी बेटी किडनैप हो गई है तो इसके लिए मैं क्या करूं।
विंध्याचल में बैक टू बैक आप ढेर सारी फिल्मों की शूटिंग कर चुके
हाँ, ये तो मैं माता रानी की कृपा कहूँगी। और इस समय मैं अष्टभुजा माँ जो है, मैं उन्हीं के आसपास ही मंदिर है, मैं जहाँ पर खड़ी हुई हूँ, और उनकी कृपा है कि बैक टू बैक मैं फिल्में एज ए प्रोड्यूसर भी कर रही हूँ और एक्ट्रेस मैंने 4-5 फिल्में छोड़ी हैं जो इतनी व्यस्तता के कारण मैं नहीं कर पा रही हूँ। नेक्स्ट मूवी मैं गौरव झा के साथ कर रही हूँ जिसका 5 अप्रैल से मेरा शूट, मेरा शेड्यूलिंग लगा हुआ है कानपुर में जो है। और इसके बाद एक नेक्स्ट मूवी है जो मैं ये अपनी करूँगी जो है मई में, जो मैंने ऐलान किया है विद्रोही का। और इसके बाद मैं काठमांडू में मैं प्रेम दीवाना, वो उसके बाद वो मूवी, तो अभी इतनी मतलब इस ऐसा शेड्यूल व्यस्तता का है, आगे धीरे धीरे चलता रहेगा। और मई में मेरी जो First मूवी थी एज ए प्रोड्यूसर दूल्हा बिकता है, वो रिलीज़ भी करूंगी और साथ में मैं सारे अपने दर्शकों से ये भी कहूंगी कि उस फिल्म को देखें, बहुत ही अच्छी, बहुत ही पारिवारिक फिल्म है और आप उसे देखें, अपना प्यार और स्नेह दें, जिससे कि हमारा हौसला और आगे बढ़ता रहे कि हम आगे और नई नई फिल्में करते रहें।
हैं। जी सर, आप क्या कहना चाहेंगे, आप इसमें मंत्री बने हुए हैं,
धन्यवाद।
जी, एक करेक्टर है जो आदमी को जो सौंपा जाता है, जैसे डायरेक्टर साहब ने मुझे सौंपा है कि भाई आपको ये रोल भी करना है, उस हिसाब से मैं रोल के हिसाब से उतरा हूँ मैदान में, और जो भी मुझे सौंपा गया मैं वो अच्छी तरह से निभाऊंगा। बस मेरी यही एक प्रार्थना है आप लोग से।
फिरौती फिल्म की शूटिंग कैसे चल रही है?
बहुत अच्छा चल रहा है और फिरौती फिल्म का मुझे सब जितने कलाकार हैं सब अच्छे लगे और मैं हार्दिक से उनका स्वागत करता हूं और करूंगा हर वक्त।
जी चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
प्रमोद जी भी हैं फिरौती में।
प्रमोद जी, आप फिरौती के सेट पे आए हुए हैं, क्या कहना, आप भी एक एंकर हैं और हाँ, क्या कहना,
जी जी जी, धन्यवाद धन्यवाद। मैं भी, क्षय यादव जी ने मुझे भी एक बहुत सुनहरा मौका दिया है, मिथिलेश अविनाश जी डायरेक्टर ने। एक इसमें मैं भी एक किरदार अदा कर रहा हूँ, जो कि मेरी पत्नी किडनैप हो जाती है। हालांकि फिरौती जैसा कि टाइटल है उसी के हिसाब से फिरौती मांगा जाता है और मैं एक असहाय सा उनके सामने दम तोड़ता हूँ, मेरी हत्या होती है, बाकी मेरे पत्नी को उठा लिया जाता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप फिल्म देखेंगे और उसे महसूस करेंगे तो आपको ये एहसास होगा कि ऐसा निजी जीवन में होता है। वो उसी बेस पे पूरी फिल्म है फिरौती की, किडनैप करके कैसे फिरौती की डिमांड की जाती है। जी
आप फिल्में भी प्रोड्यूस किए हैं कई, इसके बावजूद भी आप एक्टिंग करते हैं, तो आगे चल के आप फिल्में प्रोड्यूस करेंगे या सिर्फ एक्टिंग करेंगे?
जी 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 जी, अभी तो विशेष तौर पे मैं सिर्फ एक्टिंग के लिए ही तैयारी कर रहा हूँ। हालांकि प्रोड्यूस या फाइनेंस करवाना, ये तो हेल्प करना, ये तो हर इंसान का एक फ़र्ज़ होता है, इसलिए मैं वो तो हमेशा करता रहूँगा, लेकिन एज एन एक कलाकार मैं अपने आप को जो भी है उसे करता रहूँगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी धन्यवाद Ram Yadav ji, thank you very much.
Sangeeta ji, जैसे कि आपने बताया कि 10 दिनों से आप शूटिंग कर रही हैं, विंध्याचल आपको अच्छा लगा, लोकेशन अच्छे लगे, तो यूनिट के लोग कितने अच्छे लगे, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, आपकी पूरी टीम, कानपुर की टीम, यहाँ यूपी की टीम, मुंबई की टीम,
बहुत मतलब बहुत अच्छा है, सब कुछ बहुत अच्छा है। मिथिलेश सर हैं जो भोजपुरी के जाने माने डायरेक्टर हैं, वो इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं और बहुत अच्छा उनका वर्क है। और कुलदीप सर हैं, कुलदीप सर उनका साथ दे रहे हैं, प्रॉपर तरीके से दोनों लोग मिलकर वर्क कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। अक्षय सर हैं, मधु अवस्थी मैम हैं और काफ़ी सारे हमारे साथ जो यूनिट के लोग हैं, कुछ मुंबई से आए हैं, कुछ दिल्ली से आए हैं, सारे आर्टिस्ट बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और बहुत अच्छा लग रहा है सबके साथ काम करके, एक नया एक्सपीरियंस क्रिएट हो रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है।
तो किसके साथ अच्छा नहीं लगा?
सबके साथ अच्छा लग रहा है, सबके साथ अच्छा लग रहा है। दूर दूर से लोग शूट देखने आ रहे हैं, गांव के लोग भी शूट देखने आ रहे हैं, जिसको भी पता चल रहा है सब शूट देखने आ रहे हैं, तो अच्छा फील हो रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है।
अभी आपने बोला कि विंध्याचल पर्वत पे भूतहा बंगला बोला जाता है, जबकि ऐसा है नहीं, बट आप तो क्या कहना चाहिए आप वहाँ
उसका जो लुक है भूतियाना हवेली, तो जैसे मुझे पता चला कि मैडम एक आपका किरदार है वो होगा भूतियाना हवेली पे, तो मुझे सुन के एकदम शॉर्ट लगा, भूतियाना हवेली ये क्या है?
100 साल
तो उन्होंने बोला, मुझे थोड़ा सा पहले डरा दिया कि वो बिल्कुल भूतियाना की तरह दिखता है, बिल्कुल ऐसा लगता है यहाँ पे कोई नहीं रहता। तो जब मैं गई, जब मैंने वहाँ देखा तो वो सच में ही खंडर था, सच में ही वो खंडर था और वो सच में ऐसा लग रहा था कि हाँ यहाँ पे भूतों का वास है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। वो लोकेशन ऐसी थी जिसकी हमें ज़रूरत थी, वो लोकेशन ऐसी थी, बाकी ऐसा वहाँ कुछ नहीं था। अच्छा लगा वहाँ पे भी जाके।
मैडम बात करें फिल्म के हीरो हीरोइन की, हीरोइन गुजरात से हैं, हीरो यूपी से हैं, और क्या कहना चाहेंगे उनके
हाँ जी, बहुत अच्छा लग रहा है, सब लोग सीनियर हैं और काफ़ी अच्छा लग रहा है। चांदनी मैम है, उनका वर्क बहुत अच्छा है, और प्रतिभा मैडम हैं, और अक्षय सर इसमें हीरो हैं, और विशाल सर हैं। बहुत अच्छा लग रहा है सब लोगों के साथ, बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा कैरेक्टर सब लोग अपना अपना प्ले कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा
तो आप हीरो का सपोर्ट करती हैं, विलेन का सपोर्ट करती हैं फिल्म में?
है। मैं किसी को सपोर्ट नहीं करती, मैं सच के साथ हूँ। वारदात होती है तो मैं जाती हूँ और जो मेरा काम है मैं अपनी सरकार को सपोर्ट करती हूँ। जो मुझे ड्यूटी मिली है मैं उस ड्यूटी को निभाती हूँ।
रियल लाइफ में आप किसको सपोर्ट करती हैं?
रियल लाइफ में मैं अपनी पूरी यूनिट को सपोर्ट करूँगी, पूरी यूनिट के मैं साथ हूँ, पूरी यूनिट के साथ।
और कुछ अपना सफ़र बताना चाहेंगी जो आपके करियर का शुरुआत हुई, अब तक का सफ़र, कानपुर से लेके यूपी तक का सफ़र, नहीं कानपुर से लेके विंध्याचल का सफ़र।
सफ़र बहुत अच्छा है। देखिए, इससे पहले अभी 2 महीने पहले हम लोग यहाँ आए थे तो दूल्हा बिकता है मूवी का शूट था, तो मुझे कुलदीप सर ने बुलाया था। दूल्हा बिकता है में मैंने जो मधु राजपूत मैम थी, तो वो मेन नहीं, मधु राजपूत, हाँ जी, जो हीरोइन थी, मैं उनकी बेस्ट फ्रेंड का मैंने रोल निभाया था।
अच्छा, हीरोइन लेके।
हाँ, तो मैं उनके साथ बेस्ट फ्रेंड थी, तो मैं स्टार्टिंग से मूवी की और लास्ट तक मूवी में मैं थी उनके साथ। तो उसके बाद का ये था सफ़र कि सेम लोकेशन थी, सेम जगह आना था। सुन के बहुत अच्छा लगा कि सारे लोग वही मिलेंगे और वैसा ही हुआ। दूसरी फिरौती मूवी के लिए हम आए तो वही लोकेशन है, वही सारे लोग हैं, वही पुरानी यूनिट, सब कुछ मिल रहा है, तो बहुत अच्छा फील हुआ, बहुत अच्छा लगा। ये सफ़र जो चल रहा है बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। जब शूट खत्म होगा तो हम लोगों को बहुत अजीब लगेगा घर जाने में, क्योंकि अभी सबके साथ बहुत अच्छा चल रहा है।
हाँ, इसलिए अजीब लगेगा क्योंकि दूल्हा बेचने के बाद अब फिरौती वसूल रही हैं आप।
<laughs> हो सकता है, हो सकता है, ऐसा भी आप कह सकते हैं।
जी, और आप करियर का सफ़र बताइए, आपने अब तक क्या क्या वर्क किया है?
हाँ जी, मैं एक Fashion डिज़ाइनर हूँ और मेरा अपना खुद का एक बुटीक है जिसमें मैं डिज़ाइनर ड्रेसेस को लॉन्च करती हूँ। और मेरा इवेंट का वर्क भी है, संगनी इवेंट के नाम से, संगनी इवेंट ऑर्गेनाइजेशन। तो मैं उसमें इवेंट करती हूँ, वेडिंग इवेंट, कॉर्पोरेट इवेंट और बर्थडे इवेंट, किटी पार्टीज़ वगैरह, ये सब मैं ऑर्गेनाइज़ करती हूँ। और मेरे एक रेस्टोरेंट की चेन है जिसको मैं चलाती हूँ, GFC के नाम से मेरा रेस्टोरेंट चलता है, जगत फूड काउंटर, तो इसको मैं चलाती हूँ। तो उसके बाद अचानक से एक्टिंग में आने का जो था वो मेरा सपना बचपन से था कि मैं एक्टिंग करूँ, तो ये सपना मेरा सच हो रहा है धीरे धीरे और स्टेप बाय स्टेप मैं सीढ़ियाँ चल रही हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। अपना वर्क भी चल रहा है और साथ में मेरी एक्टिंग लाइन भी चल रही है।
और जैसे आपने बोला कि ढेर सारा वर्क आप करती हैं, तो आपसे अगर कोई कांटेक्ट करना चाहे तो किस तरह जुड़ सकते हैं,
हाँ जी, आप मेरा नंबर ले सकते हैं मुझसे कांटेक्ट करने के लिए,
या ईमेल आईडी बता देंगे
या ईमेल आईडी, हाँ, sangeetathakur@gmail.com।
अपने फैंस, ऑडियंस और फिर भी कहेंगे,
सबको मैं यही कहना चाहूँगी, जिन लोगों ने भी मुझे सपोर्ट किया है, दूल्हा बिकता में बहुत सपोर्ट किया है और इस मूवी में बहुत सपोर्ट किया है, सब लोग आएँ थिएटर में देखें मूवी। और अपने फैंस को मैं यही बोलूँगी, यहाँ पे बहुत सारे फैंस मुझे मिले हैं, सबने मेरे साथ फ़ोटो क्लिक की है, सबको मैं यही बोलूँगी कि इस मूवी को और हमारे इस रोल को और हमारी इस मेहनत को ज़्यादा से ज़्यादा कोऑपरेट करें, ज़्यादा से ज़्यादा सक्सेस करें इसको, सब हमारा साथ दें।
और आप किसका साथ देंगे?
<laughs> मैं सबका साथ दूंगी, सबके साथ हूँ मैं, आपके साथ भी हूँ, आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हो, मैं आपके साथ भी हूँ, सबके साथ हूँ।
Thank you so much.
Okay.
Madam, सबसे पहले तो आपको वर्दी में देख करके एक अलग लुक आपका नज़र आ रहा है, लग रहा है कि किसी कैदी को या किसी मुजरिम को गिरफ्तार करने जा रही है। तो बताना चाहेंगे किस फिल्म का ये गेटअप है और फिल्मी नाम आपका क्या है, रियल नाम क्या है, सबसे पहले जानना चाहेंगे।
मेरा नाम संगीता ठाकुर है और मैं गाज़ियाबाद से हूँ। और इस मूवी में मेरा जो रोल है वो है सब इंस्पेक्टर का, और मूवी में जो मेरा कैरेक्टर है वो है गीता चौटाला। आप देख सकते हैं गीता चौटाला मेरा नाम है इस मूवी में, ठीक है। और ये इस मूवी का नाम है फिरौती। फिरौती मूवी के लिए हम आए हुए हैं मिर्ज़ापुर में। मिर्ज़ापुर में इसका शूट चल रहा है और मेरा जो कैरेक्टर है वो स्टार्टिंग से और लास्ट तक रहेगा सब इंस्पेक्टर का। तो अच्छा लग रहा है अभी तक, काफ़ी अच्छा लग रहा है।
तो ये फिल्म की शूटिंग आप कई दिनों से कर रहे हैं विंध्याचल के अलग अलग क्षेत्रों में, कभी पर्वत पर, कभी पहाड़ियाँ में, कभी वादियाँ में, आज जो है बिरला हाउस में आप शूटिंग कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे अलग अलग लोकेशन में शूटिंग करके कैसा लगा?
अलग अलग लोकेशन पे मुझे आज 10 दिन हो गए हैं यहाँ आए हुए और अलग अलग लोकेशन पे शूटिंग हो रही है, तो अच्छा लग रहा है, एक अच्छा एक्सपीरियंस मिल रहा है। सभी लोग ग्रुप के साथ में हैं, सबसे मिलकर बहुत अच्छा लग रहा है। सबका एक अलग अलग कैरेक्टर है, सबका डिफरेंट डिफरेंट अपना लुक है, तो लुक देखकर भी एक अच्छा लग रहा है। जैसे मेरा आप लुक देख सकते हैं, सब इंस्पेक्टर का लुक है, तो First टाइम मेरा ये लुक है, तो इस लुक में मैं बहुत अच्छा और बहुत कंफर्टेबल फील कर रही हूँ और बहुत अच्छा मुझे लग रहा है।
विंध्याचल में और कहाँ कहाँ आपने शूटिंग किया और कैसा रहा?
विंध्याचल में हमने शूटिंग किया है, इधर बिरला हाउस में हमने शूटिंग किया है, इधर हमारा विंध्या विला है उधर हमने शूटिंग किया है। एक भूतियाना एक जगह है, वहाँ पे भी हमने शूट किया। वहाँ पे काफ़ी डर लगा हमें भूतियाना जगह पे जाके, बहुत अजीब सा फील हुआ। हाँ जी, लेकिन बहुत अच्छा फील हुआ, एक नया सा एक्सपीरियंस था। खंडर था वहाँ पे, जंगल था, लेकिन अच्छा फील हुआ।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.